जी, अस्सलाम वालेकुम। आज हम काउंटर डिज़ाइन करना सीखेंगे। वेरी सिंपल कॉन्सेप्ट है और इसके लिए जो पहले से चीज़ आपको आनी चाहिए उसमें जिस फ्लिप फ्लॉप को इस्तेमाल करके आपने काउंटर डिज़ाइन करना है उसका एक्साइटेशन टेबल आपको याद होना चाहिए, ठीक है। प्रीवियस लेक्चर में मैंने ये भी शेयर किया था कि किस किस तरह से आपने एक्साइटेशन टेबल को याद करना है और क्या क्या उसके कॉन्सेप्ट्स हैं। जी, रिक्वायर्ड क्या है? Design a counter with following repeated binary sequence, if sequence given है इसके अकॉर्डिंगली, और कीप इन माइंड के सीक्वेंस वो चेंज भी कर सकता है पेपर में, लेकिन जो स्टेप्स मैं आपको बताने जा रहा हूँ उसको अगर आप फॉलो करेंगे तो कोई भी सीक्वेंस अगर होगा ईजीली आप काउंटर को डिज़ाइन कर लेंगे। पांच स्टेप्स हैं, एक एक करके आपने इसको अच्छी तरह से प्रैक्टिस करना है और इंशाल्लाह एक क्वेश्चन आपको ये कंप्लीट लॉन्ग क्वेश्चन कवर हो जाएगा। सीक्वेंस क्या ज़ीरो है, वन है, उसके बाद मतलब काउंटर पहले ज़ीरो पे होगा, उसके बाद वन पे मूव करेगा, फिर टू पे, फिर थ्री पे, फोर पे, फाइव पे, सिक्स पे और अगेन दोबारा ज़ीरो पे आ जाएगा। फ्लिप फ्लॉप कौन सा यूज़ करना है? JK फ्लिप फ्लॉप इस्तेमाल करना है, गिवन है क्वेश्चन के अंदर। Step one, number of flip flops required है और कौन सा फ्लिप फ्लॉप आपने यूज़ करना है वो आपने फाइंड आउट करना है। अब टू रेस पावर फोर बनता है जो कि ज़ीरो से लेकर थ्री स्टेट काउंट करेगा, आ, ये हमारे लिए काम है। जबकि टू रेस पावर थ्री अगर हम देखें तो एट इसकी काउंटिंग होगी और ज़ीरो से लेकर सेवन तक काउंट करेगा। नंबर ऑफ़ काउंट एट होंगे और ज़ीरो से सेवन तक काउंट करेगा। It means कि थ्री फ्लिप फ्लॉप्स रिक्वायर्ड हैं ये वाला सीक्वेंस को मेंटेन करने के लिए। और हमारे क्वेश्चन में क्या है, मैक्सिमम काउंट सिक्स है। It can be represented by minimum three flip flops आपको चाहिए होंगे सिक्स तक काउंटिंग करने के लिए। उसके बाद नंबर टू पे which flip flop required, J K flip flop given है, उसके एक्साइटेशन टेबल आपको याद होना चाहिए। और स्टेप टू में आपने सिंपल ये करना है कि एक्साइटेशन टेबल आपने लिख लेना है ताकि उसी को देख के हम इसका सर्किट का जो टेबल है ना वो डिज़ाइन कर लें। स्टेप टू, क्यू एक्साइटेशन टेबल में क्या पढ़ा था हम लोगों ने कि क्यू एन होता है, उसके बाद क्यू एन प्लस वन है, that is the current state और प्रेजेंट स्टेट और that is next state. Possible combination दो वेरिएबल हैं, that's why चार कॉम्बिनेशन होंगे, zero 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 one one zero और वन वन, मतलब ज़ीरो का कोड, वन का कोड, टू का और थ्री का कोड बाइनरी कोड है। उसके बाद हम लोगों ने ये यहाँ पे देखा था कि ज़ीरो आता है जे पे, उसके बाद वन आता है, ज़ीरो से काउंटिंग स्टार्ट हो रही है जे की और कहाँ तक जा रहा है, ज़ीरो है, उसके बाद वन है, फिर डोंट केयर डोंट केयर और के डोंट केयर don't care से स्टार्ट होके ये वाला ऑर्डर चेंज हो जाता है। पहले वन है, दोबारा ज़ीरो है एंड पे, इधर स्टार्ट पे ज़ीरो है, इधर एंड पे ज़ीरो है, ठीक है। ये देखें, इसको अगर आप यहाँ पे मैप करें, इसको यहाँ पे मैप करें, उसके बाद इसको यहाँ पे मैप कर दें और लास्ट में इनको इधर मैप कर दें, इसको याद करना बड़ा सिंपल हो जाएगा।
जे और के पहले नंबर पे ज़ीरो से स्टार्ट है, ज़ीरो पे एंडिंग है, उसके बाद वन है, अगेन वन है, फिर डोंट केयर है, डोंट केयर है और डोंट केयर और डोंट केयर है, ठीक है। इसका रिवर्स है लेकिन ये सीक्वेंस चेंज हो रहा है। ये तो हो गया हमारा एक्साइटेशन टेबल जो प्रीवियस लेक्चर में आप ऑलरेडी जान चुके हैं, पढ़ चुके हैं, सीख चुके हैं। करैक्टरिस्टिक्स टेबल बनाया था हम लोगों ने, ट्रूथ टेबल बनाया था, उसके बाद एक्साइटेशन टेबल डिज़ाइन किया था वहाँ से और इक्वेशन भी फाइंड आउट की थी डिफरेंट फ्लिप फ्लॉप्स की। उसके बाद अगला स्टेप है जी हमारे पास स्टेप थ्री, आपने स्टेट डायग्राम डिज़ाइन करनी है और it is very important step. अगर आप ये का ये गलत हो गया तो आपका पूरे का पूरा काउंटर ख़राब हो जाएगा। और जी सबसे पहले तो आपने यहाँ पे देखना है कि हमारे पास काउंटिंग सीक्वेंस क्या है। अगर ये आपका ठीक होगा तो सारी की सारी चीज़ हमारी बिल्कुल करेक्ट होगी। यही मेन चीज़ है कि पहले हमारा काउंटर ज़ीरो पे होगा, फिर वन पे जाएगा और अगर ये सीक्वेंस पेपर में पेपर सेटर चेंज भी कर देता है तो आपने उसी सीक्वेंस को फॉलो करना है जो गिवन होगा। देखिए यहाँ पे तो तरतीब से है कि ज़ीरो के बाद वन पे जाएगा और थ्री बिट हम क्यों यूज़ कर रहे हैं, बिकॉज थ्री फ्लिप फ्लॉप इस्तेमाल करने जा रहे हैं हम लोग, दैट्स वाई तीन बिट हम यूज़ कर रहे हैं। अगर दो फ्लिप फ्लॉप होंगे तो यहाँ पे दो बिट होंगी। जी ज़ीरो से वन पे, ये वन का कोड है, वन से टू पे टू का कोड है, टू से थ्री पे थ्री का कोड है, थ्री से फोर पे, फोर से फाइव पे, फाइव से सिक्स पे और सेवन नहीं है यहाँ पे, जबकि यहाँ से दोबारा ज़ीरो पे आ रहा है, दैट इज़ रिपीट. ये रिपीट का कीवर्ड भी पेपर में अक्सर औकात आ रहा है। उसके बाद सीक्वेंस को फॉलो करते हुए हमने एक्साइटेशन टेबल डिज़ाइन करना है सर्किट का। वो था JK फ्लिप फ्लॉप का एक्साइटेशन टेबल, लेकिन ये सर्किट जो डिज़ाइन होने जा रहा है उसका एक्साइटेशन टेबल है। और करंट स्टेट या प्रेजेंट स्टेट, उसके बाद नेक्स्ट स्टेट, और ये हमारा एक्साइटेशन टेबल एक्सटेंड हो गया बिकॉज तीन फ्लिप फ्लॉप हैं। क्यू ए हमने नाम दे दिया, क्यू बी और क्यू सी दे दिया, जैसे क्यू एन था और एन प्लस वन था, इसमें हम क्यू ए दे दिया, Q B Q C one two three भी आप रख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे ए प्लस मतलब next state, B plus next state और सी प्लस नेक्स्ट स्टेट है, इसको स्टैरिक भी आप कह सकते हैं। सबसे पहले तो क्योंकि तीन हमारे पास वेरिएबल्स हैं, दैट्स वाई आपने इसको तीन पॉसिबल कॉम्बिनेशन की इनपुट्स क्या हैं, चार ज़ीरो चार वन, दो ज़ीरो दो वन और एक ज़ीरो एक वन, एक ज़ीरो एक वन। इसको देख लें ज़रा, उसके बाद हम।
जी, उसके बाद फिर यहाँ पे आपने ये बड़ा इंपॉर्टेंट स्टेप है, यहाँ पे मिस्टेक नहीं होनी चाहिए। ज़ीरो से नेक्स्ट स्टेट क्या आएगी? वन, ज़ीरो ज़ीरो वन, ये वन का कोड है। उसके बाद वन से नेक्स्ट स्टेट क्या आएगी? ज़ीरो वन ज़ीरो, मतलब ये टू का कोड है। वन से टू पे काउंटर जाएगा। टू से कहाँ पे जाएगा? थ्री पे, ये थ्री का कोड है। थ्री से कहाँ पे जाएगा? फोर पे, ये फोर का कोड है। फोर से फाइव पे जाएगा, फाइव से सिक्स, ये सिक्स का कोड है। उसके बाद सिक्स से कहाँ पे जाएगा? नेक्स्ट आगे ज़ीरो पे आएगा। It is very important step, इसमें आपने गलती नहीं करनी कि जब छः पे डिजिट आएगा हमारा बाइनरी कोड छः पे पहुंचेगा तो काउंटिंग सीक्वेंस नेक्स्ट क्या होगा? ज़ीरो पे दोबारा रिपीट हो जाएगा। और सेवन जो हमारा पॉसिबल कॉम्बिनेशन था, सेवन पे डोंट केयर लिखना आपने, इसमें नेक्स्ट कोई भी स्टेट मूव नहीं करेगी, इधर एग्जिस्ट नहीं करेगा, इधर डोंट केयर आप लिख लें, लाइन लगा सकते हैं या फिर क्रॉस यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह आपने इनको भी पॉपुलेट कर लेना है कि जे और के में भी यहाँ पे डोंट केयर ऐड किया जाएगा। अब हम एक्साइटेशन टेबल को इस्तेमाल करते हुए इसकी फिलिंग करने जा रहे हैं कि जे क्या होगा और के क्या होगा। जी, सबसे पहला कॉलम ए के लिए और इधर भी ए के लिए। जब प्रेजेंट स्टेट हमारी ज़ीरो है और नेक्स्ट स्टेट ज़ीरो है तो जे में क्या होना चाहिए और के में क्या होना चाहिए, या इसके लिए हमें एक्साइटेशन टेबल को सामने रखना होगा। अ, दोनों की वैल्यू अगर ज़ीरो है, के भी ज़ीरो है और सॉरी क्यू एन भी ज़ीरो है, क्यू एन प्लस वन भी ज़ीरो है, तो जे में क्या आता है ज़ीरो और के में डोंट केयर। तो यहाँ से देख के हमने ये वाली पॉसिबल स्टेट्स को पॉपुलेट करना है, फिल अप करना है। जी ज़ीरो है यहाँ पे और ज़ीरो है यहाँ पे, तो इधर हम जे में ज़ीरो और के में ज़ीरो, और क्योंकि हम ए में काम कर रहे हैं इधर भी नेक्स्ट स्टेट ए की है, दैट्स वाई जे ए और के ए आएगा। इसी तरह हम बी को लेंगे, क्यू बी को और क्यू बी प्लस को, तो हम जे बी और के बी को फिल करेंगे, और क्यू सी लेंगे और क्यू सी प्लस लेंगे तो उसके लिए जे सी को फिल करेंगे और के सी को फिल करेंगे। किसको देखते हुए? एक्साइटेशन टेबल को देखते हुए। जी नेक्स्ट ज़ीरो है और ज़ीरो है, अगेन वही पॉसिबल कॉम्बिनेशन है, दैट्स वाई ज़ीरो और डोंट केयर आ गया। अब ज़ीरो और यहाँ पे भी ज़ीरो, ज़ीरो और डोंट केयर आ गया। उसके बाद यहाँ पे ज़ीरो है और इधर वन है, तो इसके लिए हमने देखना है कि नेक्स्ट क्या आएगा, ज़ीरो और वन। करंट स्टेट हमारे पास ज़ीरो है और नेक्स्ट वन है, उसके अगेंस्ट जे में वन है और के में डोंट केयर है। जी यहाँ से कॉपी करके आपने नेक्स्ट टेबल में लिखना है जे ए और के ए के लिए हम काम कर रहे हैं।
जी, यहाँ पे जब ज़ीरो है और इधर वन है तो हमने देखा कि वन आएगा और डोंट केयर आएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपने इधर से कॉपी करके अच्छी तरह से केयरफुली पुट करनी है और यही रिपीट करना आपने क्यू बी और क्यू बी प्लस और इस वाले दो कॉलम्स को फिलअप करना है। उसके बाद यहाँ से क्यू सी और क्यू सी प्लस और इन दोनों कॉलम्स को फिल कर लेना है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट ले लें और ख़ुद से एक प्रैक्टिस करके इसको आपने वेरीफाई करना है कि आपका करेक्ट है या नहीं, ठीक है। जी, एक मिनट में दे रहा हूँ आपको। जी, उसके बाद नेक्स्ट यहाँ पे स्टेप नंबर फोर आ गया जी, obtain the simplified equation using K map को इस्तेमाल करना है जे ए के लिए, के ए के लिए। अब ये देखें इनपुट में क्या था हमारे पास, स्टार्टिंग वैल्यू क्या है क्यू ए, उसके बाद क्यू बी, क्यू सी, ये तीन स्टेट्स आपने लेनी है और जे ए के लिए काम करना है। अब Q A, Q B, Q C इनकी पॉसिबल कॉम्बिनेशन क्या होगी, के मैप आपको बनाना आता होगा, zero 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 one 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 zero, उसके बाद ए इसकी वैल्यू क्यू की ज़ीरो हो सकती है और वन हो सकती है। अब देखें जी ज़ीरो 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 पे क्या है, ठीक है। अब यहाँ पे हम देख लें कि ज़ीरो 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 पे क्या है, ये ज़ीरो और ज़ीरो ज़ीरो पे क्या है, यहाँ पे जे ए के ऊपर हम काम कर रहे हैं तो यहाँ पे ज़ीरो हमने पुट कर दिया। उसके बाद ज़ीरो ज़ीरो वन पे क्या है, ज़ीरो है, ज़ीरो के अगेंस्ट, वन के अगेंस्ट और टू के अगेंस्ट तीनों ज़ीरो हैं। ये इसको हम लिख लेते हैं और क्योंकि हमने एस ओ पी एक्सप्रेशन लिखना है, ज़ीरो लिखने की ज़रूरत भी नहीं है, आप सिर्फ वन को डायरेक्टली पुट कर लें और डोंट केयर को पुट कर लें तब भी काफ़ी है। ये देखें जी ज़ीरो का कोड है ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, यहाँ पे ज़ीरो पुट हो गया, ज़ीरो ज़ीरो वन यहाँ भी ज़ीरो है और ज़ीरो वन ज़ीरो टू का कोड यहाँ भी ज़ीरो है। उसके बाद ज़ीरो वन टू हमने फिल कर दिया और अब देख लें कि जो स्टेट हमारी थ्री मतलब वन वन का जो कोड है ये जी ज़ीरो वन वन, इसके अगेंस्ट हमारे पास जे ए में क्या है वन पड़ा हुआ है। उसके बाद फोर में डोंट केयर पड़ा हुआ है, फोर में डोंट केयर, फाइव में डोंट केयर, सिक्स में डोंट केयर, सेवन में डोंट केयर, मतलब एक में वन है बाकी सारों में डोंट केयर है। इन सारों को हम डायरेक्टली पुट कर लेते हैं जी। यहाँ पे इधर आ गया वन, उसके बाद ये सारों में डोंट केयर था और हमने एक बनाना है S O P expression, that's हमने वन को लूपिंग में लेके आना है। तो वन ये और ये डोंट केयर इसके साथ मैप हो रहा है, बाकी साइडों पे ज़ीरो है, कोई भी मैप नहीं होगा। तो आपने वन को कंप्लीट करना होता है, ठीक है, कितने पॉसिबल वन है, तो ये दोनों को मैप किया हमने आपस में। अब इसका हमने देखना है कि कौन सा वेरिएबल रिड्यूस होगा, कौन सा एग्जिस्ट करेगा।
जी क्यू ए यहाँ पे इस वाले सेल में क्यू ए की वैल्यू ज़ीरो है और जब भी इस सेल पे गए हैं तो इसकी वैल्यू वन हो गई है, चेंज हो गया, इट मीन्स कि क्यू ए नहीं आएगा। और दो सेल का के मैप है, two raise power one is equal to two, मतलब एक वेरिएबल रिड्यूस होगा, बाकी दोनों आएंगे। तो क्यू बी और क्यू सी की वैल्यू इस दोनों सेल में, ये क्यू बी की वैल्यू है और ये क्यू सी की, दोनों वन वन है, दैट्स वाई क्यू बी और Q C as it is आ गया सिंप्लीफाइड फॉर्म में। जे ए, अब हमारा जो पहला फ्लिप फ्लॉप होगा उसकी जो जे ए हमारी इनपुट होगी उसके साथ क्या क्या कनेक्ट होगा, क्यू बी कनेक्ट होगा और क्यू सी से जो वायर आएगी वो इसके साथ कनेक्ट हो जाएंगी या रिवर्स आके वापस। ये सर्किट में देख लेते हैं। इसी तरह के ए के लिए आपने काम करना है और वही वैल्यूज उठा के पूरे कॉलम की इसके अंदर फिलअप कर देनी है। और यहाँ पे ये कॉम्बिनेशन बन रहा है वन के साथ ये चार चीज़ें मैप हो रही हैं और क्योंकि चार सेल का के मैप है दैट्स वाई आपके दो वेरिएबल रिड्यूस होंगे, टू रेस पर टू, एक वेरिएबल आएगा जो कि क्यू ए के ए के लिए क्यू बी आ गया। इसी तरह से आपने बाकी के ऊपर भी काम करना है जे बी का, और इसका स्क्रीनशॉट साथ साथ लेते जाएं, इसको वीडियो को स्टॉप कर लिया करें और साथ में ख़ुद से प्रैक्टिस करेंगे तो आपको चीज़ आनी है। जी नेक्स्ट क्यू बी के लिए, जे बी के, जे बी के लिए और के बी के लिए, तो ये हमने वैल्यूज़ पुट अप की हैं और यहाँ से हमारे पास क्यू सी आ गया जे बी के साथ और के बी के साथ क्या आ गया, Q C plus Q A, ठीक है। इसमें दो लूप्स बनी है, ये चार सेल की, और क्योंकि वन इधर भी पड़ा हुआ है तो इन चारों सेल को आपस में हमने मैप कर लिया। इसी तरह से जी हमारा नेक्स्ट स्टेप है जे सी और के सी के लिए। टारगेट हमने टॉप पे लिखा हुआ है zero one two three four five और सिक्स तक काउंटिंग हम करने जा रहे हैं। ये हमारा काउंटर होगा, ये यहाँ तक काउंटिंग करेगा। इसको देख लें, सी के लिए हमने ये मैकेनिज्म लिया और ये वैल्यूज़ इनकी आ रही हैं। कैलकुलेट आपने खुद से प्रैक्टिस करना, आपका के मैप की भी प्रैक्टिस हो जाएगी, थ्री वेरिएबल्स का चल रहा है हमारा। आ, उसके बाद फिर फाइनल स्टेप है, हमने सारी वैल्यूज़ को आपस में लिख लिया टॉप से उठा के इक्वेशन में से, आ, जिसमें जे ए ये है और के ए ये है, जे बी ये है, के बी ये है, जे सी ये है और के सी ये है। और स्टार्ट पर हमने पढ़ा था कि कितने रिक्वायर्ड है फ्लिप फ्लॉप, तीन फ्लिप फ्लॉप्स हमने लेने हैं। जी यहाँ पे देखें, मैं इसका साइज़ रिड्यूस कर रहा हूँ ताकि हमें पूरी चीज़ स्क्रीन नज़र आए।
जी बेटा जी नेक्स्ट हमने तीन फ्लिप फ्लॉप लिए हैं जे ए के बी ये पहला फ्लिप फ्लॉप है के बी ए जे ए और के ए इसका आउटपुट क्या होगी? क्यू ए और ये क्यू ए का कॉम्प्लीमेंट उसके बाद यहाँ पे जे बी और के बी सेकेंड फ्लिप फ्लॉप जिसकी क्यू बी आउटपुट होगी और उसका यहाँ पे क्यू बी कॉम्प्लीमेंट आएगा। उसके बाद जे सी और के सी साइज़ में इसका इंक्रीज़ कर रहा हूँ और नज़र कम आ रहा है। जी, यहाँ पे देखें। फर्स्ट फ्लिप फ्लॉप क्या है हमारा? जे ए और के ए वाला, उसके बाद फिर आउटपुट क्या है? क्यू ए क्यू ए का कॉम्प्लीमेंट नेक्स्ट क्या है? Second flip flop J B और के बी और बी क्यू बी इसकी आउटपुट है और क्यू बी का कॉम्प्लीमेंट आउटपुट है। जे सी और के सी है और इसकी आउटपुट क्यू सी है और क्यू सी का कॉम्प्लीमेंट है। अब हमने इक्वेशंस को फॉलो करना है और पहले फ्लिप फ्लॉप को पहले सबसे पहले देख लेते हैं कि जे ए में क्या कनेक्ट होना है। ऊपर इक्वेशन गिवन है जे ए में क्या कनेक्ट होना है। क्यू बी और क्यू सी इसका एंड ये देखें जी क्यू बी और क्यू सी दोनों का एंड किया हुआ है, वो यहाँ पे जे ए में कनेक्ट होगा। एक वायर आएगी क्यू बी से, ये क्यू बी से वायर जा रही है ऊपर की तरफ, और एक वायर आएगी क्यू सी से, ये वायर क्यू सी से जा रही है ऊपर की तरफ। और इसको हम यहाँ पे दोनों वायर्स को ला के इसका एंड ऑपरेशन परफॉर्म करवा रहे हैं, और एंड के बाद ये कनेक्ट हो रहा है कहाँ पे जाके, जे ए में कनेक्ट हो रहा है। इस तरह के ए में क्यू बी की वायर आनी और कनेक्ट होनी है, क्यू बी की मतलब सेकंड फ्लिप फ्लॉप की। क्यू बी की वायर आ गई यहाँ पे, और ये देखें इस वायर को हमने यहाँ से कनेक्ट करके यूज़ कर लिया और इसमें ला के के ए में अटैच कर दिया। उसके बाद क्लॉक आपने पढ़ा था कि ये इधर भी क्लॉक कनेक्ट हो रहा है, इधर भी क्लॉक कनेक्ट हो रहा है और इधर भी क्लॉक कनेक्ट हो रहा है, सारों के अंदर पैरेलली कनेक्ट हो रहा है। उसके बाद नंबर नेक्स्ट पे अगर हम देखें तो जे बी और के बी, जे बी में क्यू सी आना है, क्यू सी की वायर यहाँ से हमने ली और इसको यहाँ पे ले आए। उसके बाद ये देखें ये भी क्यू सी की वायर जा रही है यहाँ पे और ये वायर हमने यहाँ से कनेक्ट करके इसके साथ अटैच कर दी है, ठीक है। उसके बाद नंबर नेक्स्ट पे इक्वेशन को सामने रख लेना है और ये कनेक्टिविटी इजीली आपने परफॉर्म कर देनी है। जी, ये J B Q C connect हो गया और इसमें और ऑपरेटर इस्तेमाल होना है सी और ए के साथ, सी और ए की वायर आनी है, तो ये हमने ए की वायर ले ली यहाँ से, इधर से हमने सी की वायर ले ली, दोनों का और ऑपरेटर यूज़ किया और गेट, और क्यू बी के बी में कनेक्ट कर दिया। इसी तरह से आपने थर्ड ऑपरेशन परफॉर्म करना है जो कि ये था कि इसमें भी और गेट यूज़ होगा, बी से और ए से वायर आएगी लेकिन उनके कॉम्प्लीमेंट से वायर लेंगे हम लोग, और जे सी।